नमस्कार, जय माता दी। मैं हूं आपकी अपनी लाइफ डिजाइनर जीतू आचार्य। पिता और पुत्र एक साथ हो रहे हैं। हम ग्रहों की बात कर रहे हैं, हम परिवार की बात नहीं अभी कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं ग्रहों की, यानी पिता की उपाधि और पुत्र की उपाधि, ये दोनों आपस में एक साथ मिल रहे हैं, पूरा एक महीना रहेंगे। और वो भी ऐसे ग्रह जो वैसे कहते हैं कि एक दूसरे की बात नहीं मानते हैं, लेकिन जब ये इकट्ठे हो जाते हैं, एक राशि में आते हैं, तो तब ये आपकी बात क्या, अपनी बात क्या, सबकी बात मानते हैं और बहुत अच्छे फायदे भी देते हैं। शनि जो कि पुत्र है और सूर्य है पिता, शनि की राशि में पिता का प्रवेश बहुत अच्छा माना जाता है। ये मकर संक्रांति कहा जाता है जिसे हम, और एक महीना इसका इंपैक्ट बहुत ही अच्छा रहता है। शनि की राशि में पिता का प्रवेश, जो कि जहां शनि स्वयं भी होंगे जब प्रवेश हुआ है, और ये पूरा साल इसका इम्पैक्ट कहते हैं बड़ा अच्छा बना करके रखते हैं, क्योंकि हर साल मकर संक्रांति आती है, लेकिन वहीं दूसरी तरफ देखते हैं तो कुछ ही दिनों में शनि देव अपनी दूसरी राशि में चले जाएंगे, पिताजी वहां पे उनके शनि की राशि में बैठे रहेंगे, एक महीना तक इम्पैक्ट डाल के रखेंगे। अब बात आती है जब पिता और पुत्र दोनों एक साथ होते हैं तो किस तरीके की परेशानियों को खत्म करते हैं। पहली बात आती है कि जिन लोगों की कुंडली में सूर्य अगर नीच का होता है, अगर सूर्य नीच का होता है या सूर्य पीड़ित होता है, हाफ मैलेफिक प्लेनेट कहा जाता है इसे। काल पुरुष की कुंडली में ये पंचम भाव के स्वामी होता है और पंचम भाव बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। आपकी हायर एजुकेशन भी, एजुकेशन का बहुत मुख्य भूमिका होती है यहाँ से, और संतान का भाव भी कहा जाता है ये, आपके अफेयर्स का भाव भी होता है ये। तो पंचम भाव के जो स्वामी है सूर्य, ये शनि की राशि में प्रवेश करेंगे। और शनि की अगर के हम भाव देखते हैं तो दशम भाव जो कि हमारा कर्म स्थान होता है, काल पुरुष की कुंडली में दशम भाव के स्वामी होते हैं शनि, जो हमारा काम है, कैसा काम करेंगे, कितना काम करेंगे, करेंगे या नहीं करेंगे, या कौन सी चीज़ें फ्लक्चुएशन आपकी ज़िंदगी में रहेगी, या बार-बार काम बदलेंगे या नहीं बदलेंगे, या फिर इससे इनकम हमारी कितनी होगी। क्योंकि दूसरा भाव भी शनि का, वो भी एकादश भाव, एक भाव हमारा इनका दशम भाव है, दूसरा इनका है शनिदेव का एकादश भाव, यानी काल पुरुष की कुंडली से दशम और एकादश भाव के स्वामी भी शनि होते हैं, दशमेश भी है और एकादशेश भी है।
अब जब बात आती है कि इन दोनों का आपस में मिलन होता है तो किन चीजों का लाभ ज्यादा होता है। अगर हम दशम भाव की बात करते हैं तो शनि की दो राशियों को तो खूब फायदा मिल देते ही देते हैं, क्योंकि वहां पे तो ये अपने पुत्र की राशियां हैं उनकी, उनको फायदा देंगे देंगे। लेकिन ये स्वयं की राशि को भी फायदा देते हैं, लेकिन ओवरऑल कहते हैं ये बहुत अच्छा फायदा देते हैं सबको, इसीलिए क्योंकि ये हमारे कर्म भाव को पुख्ता करते हैं, कर्म भाव की बढ़ोतरी करते हैं। और उसी के साथ में शनि जब यहाँ से निकल करके अपने बढ़ोतरी के भाव में बैठेंगे तो वहां से आपके इनकम के सोर्सेज बहुत सारी चीजें बढ़ाते हैं। किन किन समस्याओं से आप बाहर निकल सकते हैं। सबसे पहले कुछ ऐसी समस्याएं इंसान की होती हैं, वो होती हैं हमारी इनकम सोर्स, हमारा पैसा। और इनकम कब आती है? जब हम कार्य एक अच्छे से करते हैं, काम में दिक्कत नहीं आती है। नौकरी को लेकर के अगर आप गवर्नमेंट सेक्टर में नौकरी करते हैं तो भी आपको फायदा देते हैं। अगर आप एक हायर पोजीशन पर बैठे हुए हैं, उच्च पद में बैठे हुए हैं, तो भी आपको फायदा देंगे। अगर आप प्राइवेट सेक्टर में भी हैं तो भी आपको फायदा देंगे। यानी नौकरी में बढ़ोतरी करते हैं, नौकरी में लाभ देते हैं। ये आपके कितनी भी परेशानियां बार बार चल रही हो, बार बार फ्लक्चुएट हो रही हो, आपकी नौकरी छोड़नी पड़ रही हो बार बार नौकरी, आपको ये लाभ मिलना शुरू हो जाता है, क्योंकि कहीं ना कहीं आपके लिए इनकम का सोर्स जो है वो पक्का करते हैं। दूसरा, सूर्य भी बलवान हो, सूर्य को भी बल देते हैं, शनि को भी बल देते हैं। इसके अलावा खास करके कुछ ऐसे लोग होते हैं जिनकी हार्ट बीट बहुत ज़्यादा तेज होती है, बार बार परेशान करती है, यानी उन्हें हार्ट इश्यूज होते हैं, तो ऐसे लोगों को भी काफ़ी हद तक फ़ायदा देते हैं जिन्हें हार्ट हार्ट की प्रॉब्लम ज़्यादा होती है या फिर उन्हें एंजाइटी ज़्यादा होती है, जल्दी घबरा जाते हैं, हार्ट बीट जल्दी तेज़ होने लगती है। तो अगर वो उपाय करते हैं इस पीरियड के अंदर दौरान में जब शनि और सूर्य एक साथ होते हैं, यानी शनि और सूर्य कह सकते हैं, यानी शनि तो यहाँ से निकल जाएंगे, वो कुंभ राशि में चले जाएंगे, लेकिन ये राशि शनि की ही है, घर शनि का ही है, वहाँ सूर्य जब तक रहेंगे बहुत अच्छा फायदा देते हैं। अगर आप छोटे-छोटे उपाय इस दौरान में करते हैं तो आपकी काफ़ी ज़्यादा समस्याएं जो होती हैं वो दूर हो जाती हैं। सूर्य मकर में एक डिग्री के हैं और शनि तीस डिग्री के, और वहीं पे शुक्र है वो इक्कीस डिग्री के। जब ये बदलाव होगा तो ये ऑलमोस्ट ऑल इनकी कंडीशन जो है ये ऐसी कुछ बनी हुई है। अब आगे आगे डिग्रियां बढ़ती जाएंगी, बहुत सारी चीज़ें, शनि भी यहाँ से हट जाएंगे और सूर्य की भी डिग्रियां बढ़ती जाएंगी, लेकिन क्योंकि तीस डिग्री तक जब तक रहेंगे तब तक तो सूर्य बैठेंगे तो यहीं पे, और परम उच्च भी होंगे बीच में, बहुत अच्छी इनकी डिग्रीज होती हैं और सात डिग्री में तो बहुत ही अच्छा कमाल करेंगे ये आपके लिए। और वहीं अगर हम कहते हैं कि समस्याएं क्या-क्या दूर करेंगे, एक कि हार्ट इश्यूज़ का मैंने बताया कि आपको ज़्यादा, बहुत ज़्यादा जो घबराहट होती है कुछ लोगों को वो नहीं होगी। और दूसरा, आपके लिए नौकरी में काफ़ी अच्छे सोर्सेज बनाएंगे। और पिता पुत्र में अगर झगड़े बहुत ज़्यादा होते हैं, कुछ परिवार ऐसे होते हैं तनाव, वो परेशान है इसी बात से क्योंकि पिता के बच्चों के साथ नहीं बनती और बच्चों के पिता के साथ नहीं बनती है। और अगर ऐसी कुछ कंडीशन है, यहाँ बात पुत्र और पुत्री की नहीं है, बात संतान की है। संतान के साथ एक अच्छे आ, कहते हैं कि रिश्ते अच्छे बनते हैं, जो एक कहीं ना डिस्प्यूट चलता है वो ख़त्म हो जाता है इस टाइम पे अगर आप उपाय करते हैं। उपाय भी बताएंगे हम आपको, तो आप इस तरीके के उपाय भी आप कर सकते हैं इस समय, ताकि आपके घर में ये तनाव जो है ये ख़त्म हो जाए, एटलीस्ट संतान और पिता के बीच में जो रिश्ते हैं वो अच्छे हो जाए। लंबी बीमारियां, बहुत सारे लोग हैं जो बहुत ज़्यादा जकड़ चुकते हैं कई बार में, मतलब पीछा नहीं छोड़ती, रोज़ दवाई, रोज़ मेडिसिन, कुछ ना कुछ ऐसा कि हॉस्पिटल तक जाने के बार बार आपके चांसेस बनते हैं, तो कहीं ना कहीं आपको लंबी बीमारियों से भी छुटकारा मिलेगा। आपके लिए एक अच्छा, कहते हैं ना, कोई एक अच्छा डॉक्टर एकदम से आपकी ज़िंदगी में आ जाता है जो आपको को खास करके उस बीमारी से बाहर निकाल देता है। तो भगवान बन करके ही डॉक्टर वैसे भी भगवान का रूप माने जाते हैं, तो आपको जीवन दान ही हमेशा देते हैं। बट कई बार होता है कि कुछ मेडिसिन नहीं लगती है कहीं, बट यहाँ पे आपको एक मेडिसिन लग जाएगी। अगर आपको बीमारी होगी तो आपको सोल्यूशन भी मिल जाएगा, तो आपके लिए यहाँ भी बहुत फ़ायदा देंगे। बहुत ज़्यादा हक मार लेते हैं लोग किसी का, पैसा पैसा दबा लेना ना किसी का, ये बहुत ही आसान होता है, लेकिन किसी का हक आप कब तक मार सकते हैं, कब तक आप उसमें रह सकते हैं, कब तक आप उस किसी की चीज़ों को रख करके आप अपनी खुशियों को जो है वो दुगुना कर सकते हैं। नहीं होती है कभी भी किसी की चीज़ें रख करके खुशियाँ थोड़ी दोगुना होती हैं। तो किसी का हक नहीं मारना चाहिए, उसका हक उसे दे देना चाहिए। तो अगर कोई आपके धन का हक मार रहा है, आपका पैसा आपसे लिया नहीं दे रहा है, तो खलबली मच जाएगी। वो इस दौरान के अंदर वो अपने आप ही आपको कोशिश करेगा कि उनका पैसा आप तक लौटा देगा। लेकिन फिर भी अगर आपको लगता है कि कोई व्यक्ति है जो आपका हक मार चुका है, नहीं दे रहा है, पैसे नहीं दे रहा है वापस, तो वो सिचुएशन जो है वो उस पीरियड के दौरान आपको मिल जाएगी। एक महीना जो है बहुत अच्छे से सूर्य आपको अच्छा फल देने वाले हैं, तो आपको काफ़ी ज़्यादा फायदा जो है वो मिल सकता है। उपाय क्या करना है, एक तो पूरा महीना, चाहे वो सैटरडे हो संडे हो, ऑल डेज आपने सूर्य को जल देना है। और जब आपने जल देना है उसमें थोड़े से सफ़ेद तिल भी डाल सकते हैं या फिर ब्राउन तिल भी डाल सकते हैं, काले तिल अवॉइड कीजिएगा, ब्राउन तिल या फिर सफ़ेद तिल डाल करके थोड़ा सा गुड़ डाल करके तांबे के लोटे में ही आपने सूर्य को जल देना है। और शनिदेव की आराधना ज़रूर करनी है। शनिदेव को भी आपने गुड़ ज़रूर अर्पित करना है।
आप ऑल डेज भी ये पूजा कर सकते हैं और सैटरडे को तो स्पेसिफिकली कीजिएगा। तो आप सैटरडे को शनिदेव के आगे थोड़ा सा गुड़ रखिएगा, गुड़ ज़रूर अर्पित कीजिएगा। हर शनिवार को पीपल को जल दीजिएगा, लेकिन कि जब आप पीपल को जल चढ़ाएंगे उसमें भी थोड़े से काले तिल और थोड़ा सा गुड़ मात्रा में डाल दीजिएगा। थोड़ी सी मात्रा ही डालिए, बट आप डालिएगा ज़रूर। तो आप हर शनिवार को दिन के समय किसी भी समय आप पीपल को जल, अगर सुबह नहा धो करके अगर आप पूजा वूजा जब करते हैं तब डालेंगे तो बहुत ही अच्छा रहता है। तो यहाँ आपको थोड़ा सा पितृदोष से भी मुक्ति मिलेगी। यहाँ आपके पिता और पुत्र और पिता और संतान के बीच का जो बॉन्ड है वो बहुत अच्छा होगा। घर के अंदर से तनाव भी निकलेगा और ख़ास करके जिन समस्याओं का हमने जिक्र किया है उन सारी समस्याओं से भी आपको मुक्ति मिलेगी। आपके लिए थोड़े रास्ते जीवन के आसान होंगे, परेशानियां कम होंगी, क्योंकि ये समय जो होता है ये बहुत ही उत्तम समय माना जाता है, जहां आप दान भी कर सकते हैं, जहां आप पूजा भक्ति भी कर सकते हैं, जहां आप इस तरीके की विधियां जो हैं वो सारी चीज़ें आप कर सकते हैं। तो आपके लिए हर समस्या के समाधान हैं, लेकिन सिर्फ और सिर्फ जब आप उपाय करते हैं तो जिस भाव से आप उपाय करते हैं उस भाव से आपको रिजल्ट मिलते हैं। तो अपने भाव जो हैं वो बहुत अच्छे से क्लियर रखिएगा ताकि आपको लाभ ज़्यादा हो। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ज़रूर शेयर कीजिएगा। अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है ज़रूर कीजिए, वीडियो शेयर कीजिएगा और मेरी आने वाली हर वीडियो का इंतज़ार करें। तब तक के लिए नमस्कार।